MHCET का एग्जाम है और Contract Law हमसे अभी आता नहीं है, या फिर CUET PG LLB में लीगल अवेयरनेस जरूर है जिसके लिए हमको law of contract पढ़ना जरूरी है, बट हमें ये पता नहीं है कि आखिर इसको कैसे पढ़ा जाए। जी हाँ गाइज एंड गर्ल्स, अगर आपके मन में भी ये सवाल है तो लेट मी टेल यू कि आप अभी इस समय एकदम परफेक्ट जगह हैं। बट आपको ये बता देते हैं कि यहां पर हम करने क्या वाले हैं। हम यहां पर पूरा का पूरा law of contract के सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मैटर जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, जो आपको MHCET exam में काम आएगा, जो आपको CUET PG LLB examination में काम आएगा, जो आपको काम आएगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया इस्लामिया, SLAT में, CLAT में, या वो सारे एग्जामिनेशंस में जहां पर आपसे law of contract पूछा जाता है, वो सभी चीजें आज हम यहां पर करने वाले हैं। बट आगे बढ़ने से पहले आपको करना क्या है, अगर अभी तक आपने ये लाइक बटन पे क्लिक किया नहीं है तो जल्द से जल्द क्लिक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। जी हाँ guys and girls, so we are starting with this session today. It will be a short session, that means हम कोशिश करेंगे कि हम एक घंटे के अंदर अंदर ये पूरा का पूरा law of contract जो है वो यहां पर खत्म करें। ठीक है, चलिए तो अब करते हैं शुरुआत। हम बात कर रहे हैं यहां पर becoming zero to hero in your CLAT and other law entrance examinations for your law of contract. Ji guys and girls, सबसे पहले सवाल ये आता है कि आखिर contract होता क्या है। Contract क्या होता है ये जानने से पहले हमको ये समझना होगा कि आखिर Offer क्या होता है, फिर हम ये समझेंगे कि आखिर Acceptance क्या होता है, फिर हम ये देखेंगे कि कैसे एक Offer और एक Acceptance मिलकर एक प्रॉमिस बनाते हैं, और फिर प्रॉमिस बनाने के बाद अगर इसमें Consideration जोड़ दिया जाता है तो फिर ये बन जाता है आपका एक agreement. And all the agreements which are enforceable by law ये कहलाते हैं हमारा जो है Contract. अब इन सब चीजों को इन डिटेल हम यहां पर अभी इस वक्त समझने वाले हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे एक Offer से। Offer जानने के लिए मैं सीधा लेकर चलूंगा आपको यहां पर। जी हां, so when we talk about the law of contract तो आपको पता होना चाहिए कि indian contract act 1872 के सेक्शन नंबर 2 में बहुत सारी डेफिनेशंस दी गई हैं। व्हेन वी से डेफिनेशंस तो बेसिकली कोई भी कानून जब होता है तो मोस्टली ज्यादातर ऐसा ही होता है कि सेक्शन नंबर 1 जो होता है वो बेसिकली बात कर रहा होता है उस पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर लॉ के बारे में, उसका टाइटल और उसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। बट जो आपका सेक्शन नंबर 2 होता है वो सेक्शन नंबर 2 यहां पर जो है वो बात कर रहा होता है about certain definitions जो कि उस पर्टिकुलर कानून में आपको देखने को मिलती हैं। वही चीज आपको यहां पे भी देखने को मिलेगी। जैसा कि आप यहां देख सकते हैं section number two A, section number two A जो हमारे indian contract act का है वो बेसिकली बताता है कि एक Offer होगा क्या। ये क्या बताएगा कि आखिर क्या वो चीज होगी जिसको हम एक Offer कहेंगे। ठीक है, Offer बेसिकली होता क्या है, तो सबसे पहले समझिए कि Offer जो है this is considered to be the very first step towards making a contract. एक contract बनाने के लिए सबसे पहला स्टेप जो लिया जाता है वो आपका Offer कंसिडर किया जाता है। Offer की परिभाषा सेक्शन नंबर टू ए में दी गई है जो ये बतलाती है that when one person signifies to another his willingness to do or to abstain from doing something, जब एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी इच्छा जाहिर करता है किसी चीज को करने या किसी चीज को ना करने की, इस उद्देश्य से कि सामने वाला व्यक्ति अपनी यहां पर हामी हमको दे। I repeat, when one person signifies to another his willingness to do or to abstain from doing something with a view to obtain the assent of that another, he is said to have made an offer. And ये जो Offer होता है इसको हम प्रपोजल के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, आइए अब बढ़ते हैं जल्दी से और देखते हैं इस डेफिनेशन में कि क्या है मेजर इंग्रेडिएंट्स। आप देख सकते हो when one person signifies to another, यानी यहां पर एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को कुछ बता रहा है। क्या बता रहा है? His willingness to do or to abstain from doing anything, अपनी चाहत कुछ करने या कुछ ना करने की, किस उद्देश्य से? With a view to obtain the assent of that other, इस उद्देश्य से कि वो सामने वाला व्यक्ति जो है वो अपनी असेंट इसमें हमें दे दे, वो अपनी अनुमति, अपनी हामी हमको इस चीज में दे दे, तो इसको हम क्या बोलेंगे? Offer. सपोज करिए मैं जाता हूं मार्केट में and I want to buy a car. मैं देखता हूं कि एक व्यक्ति हैं जिनकी बहुत अच्छी कार है एंड मुझे लगता है कि शायद ये उस कार को बेचने के लिए इच्छुक होंगे, तो मैं उनसे कहूंगा that sir I wish to buy a car for ten lakh rupees. अब मैंने यहां पर क्या किया, मैंने यहां पर उनको अपनी एक इच्छा जो है, जो है वो जाहिर करी है। इच्छा किस चीज की? टू डू और to abstain from doing something, यानी कुछ करने या कुछ ना करने की। किस उद्देश्य से? कि अब वो सामने वाले व्यक्ति इस चीज को अपनी अनुमति, अपनी हामी, अपनी असेंट जो है वो देंगे। समझ में आ गया? This is what is known as an offer.
जो भी व्यक्ति Offer देता है उस व्यक्ति को हम ऑफरर कहते हैं। जिस व्यक्ति को Offer दिया जाता है उस व्यक्ति को हम ऑफरी कहते हैं। So in this case I will be the offerer, क्योंकि मैंने उस व्यक्ति को जो है उनकी कार खरीदने के लिए एक Offer दिया है, और जिनको मैंने ये कार खरीदने के लिए Offer दिया है वो जो है उसको जो है ऑफरी कंसिडर किया जाएगा। ठीक है, I hope I am clear till here. चलिए now we will talk about कि एक Offer जो है वो कितने प्रकार का हो सकता है, यानी we are trying to know the types of offer. Types of offer में अगर हम देखें तो सबसे पहला Offer जो हम सभी की आंखों के सामने आता है that is an express offer. That is an express offer. What do you mean by express offer? Express offer जैसा कि शब्द बता रहा है, basically it is a kind of an offer जहां पर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को कुछ करने या ना करने की इच्छा जाहिर कर रहा है, इन वर्ड्स, शब्दों में बयां किया जा रहा है। इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि एक्सप्रेस किया गया है। क्या किया जा रहा है? शब्दों में बयां किया जा रहा है, इसीलिए हम कह रहे हैं कि ये क्या है? Expressed offer. ये शब्द कैसे हो सकते हैं? Can they be oral, can they be written, they can be both. अपनी जो इच्छा वो जाहिर कर रहे हैं शब्दों में, वो चाहे तो लिखित हो सकती है, चाहे तो वो ओरल भी हो सकती है। इसके अलावा जो सेकंड काइंड ऑफ Offer होता है that is an implied offer. Implied offer is an offer जो शब्दों में बयां नहीं किया जाता, बट रादर ये सामने वाले व्यक्ति के कॉन्डक्ट से आपको नजर में आता है, उनके द्वारा किए गए कार्य से आपको नजर में आता है। यानी उन्होंने आपको बाय वर्ड्स ये चीज स्पेसिफिकली नहीं बताई है, but it has been, it has been done through their conduct. ठीक है, तो ये जो चीज है that is an implied offer. इसके अलावा आपका Offer जो है वो या तो हो सकता है स्पेसिफिक Offer, या तो ये हो सकता है जनरल Offer, या तो ये हो सकता है स्पेसिफिक Offer, या तो ये हो सकता है जनरल Offer. अब सवाल ये उठता है कि सर ये स्पेसिफिक एंड ये जनरल Offer होते क्या हैं? देखिए, जब भी हम बात करते हैं स्पेसिफिक Offer की, तो ये वो प्रकार के ऑफर्स होते हैं जो कि किसी एक स्पेसिफिक पर्सन को दिए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने उस व्यक्ति को यह कहा कि मैं आपकी कार 10 लाख रुपीस में खरीदना चाहता हूं, तो मैंने ये Offer केवल और केवल उस व्यक्ति को ही दिया है।
मैंने ये Offer किसी और व्यक्ति को नहीं दिया है, कोई और व्यक्ति इस चीज को जो है अपने लिए Offer कंसिडर नहीं कर सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि उनके कोई रिलेटिव या उनका, उनका कोई, अ, अक्वेंटेंस या फिर उनका कोई फ्रेंड मेरे पास आकर ये बोले कि आपने जो Offer उनको दिया है वो मैं एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हूँ। नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर Offer केवल और केवल एक व्यक्ति के लिए ही दिया गया है। ठीक है, अब दूसरा काइंड ऑफ Offer जो होता है that is a general Offer. General Offer जैसा कि शब्द बता रहा है, it is an offer that is, that is given to the public at large. एक ऐसा Offer जो कि पूरी की पूरी पब्लिक के लिए ओपनली बताया गया है and anybody can come up and accept the offer. For example, मैं आपको यहां पर एक केस लॉ से वाकिफ करना चाहूंगा। केस लॉ का नाम है Carlill versus Carbolic Smoke Ball. Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company. Basically इस केस लॉ में क्या हुआ था, there was a company, drug company थी, ड्रग मतलब यहां पर हम मेडिसिन की बात कर रहे हैं, तो एक ड्रग कंपनी थी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक ड्रग बनाया, एक दवाई बनाई और एडवर्टीजमेंट जो है वो न्यूज़पेपर में दी कि ये दवाई जो है, ये दवाई, आ, इन्फ्लुएंजा में बहुत कार्यरत है एंड जो भी व्यक्ति इस पर्टिकुलर दवाई को खाएगा उसको कभी लाइफ में इन्फ्लुएंजा नहीं होगा एंड अगर होता है तो फिर हम उनको कॉम्पनसेट करेंगे। So basically there was a company named as Carlill versus named as Carbolic Smoke Ball. They claimed that if in case there is a person who is taking this medicine which has been prepared by us, uh, he will never be getting influenza ever in his life, and if in case he or she does, then we will be compensating him or her. ठीक है, अब होता क्या है कि एक लेडी होती है जिनका नाम था कार्लिल, इन्होंने ये दवाई जो है वो खाई एंड दवाई खाने के बाद इनको फिर भी इन्फ्लुएंजा जो है वो हो जाता है। जब इनको इन्फ्लुएंजा होता है, ये जाती हैं कंपनी के पास और कहती हैं कि आप हमें कॉम्पनसेशन दीजिए। कंपनी के द्वारा यह कहा जाता है कि we can not give you compensation because there was no contract between you and me. तब जाकर ये कहा जाती हैं, ये जाती हैं सीधे कोर्ट। एंड जब कोर्ट जाती हैं, कोर्ट उस कंपनी को ये एहसास दिलाते हैं कि आपके द्वारा जो Offer दिया गया था that was a general offer. When we say that was a general offer, कहने का मतलब कि वो एक ऐसा Offer था जो कोई भी व्यक्ति एक्सेप्ट कर सकता था, क्योंकि it was open for the public at large to accept because it was given to the public at large. And therefore जो भी व्यक्ति उस पर्टिकुलर कंडीशन को फुलफिल कर रहा है which you people have asked for, that means उसने आपका Acceptance किया है एंड then देयरफॉर आपको Contract जो है वो फॉर्म हो जाता है। एंड उस स्थिति में अगर किसी भी प्रकार से आपके द्वारा यहां पर, आ, इस चीज को फुलफिल नहीं किया जाता है, then उस सिचुएशन में आपको जो है क्या करना पड़ेगा, आपको जो है इसको कॉम्पनसेट करना ही पड़ेगा।
ठीक है, so this is what is known as general offer. And मैंने आपको एक केस लॉ भी बताया है इस जनरल ऑफर में, that is what is known as Carlill versus Carbolic Smoke Bomb. चलिए अब इसके अलावा जो अदर काइंड ऑफ ऑफर है वो है आपका cross offer. What do you mean by cross offer? Suppose करिए कि मेरी एक कार है और मेरा एक फ्रेंड है, वो चाहता है कि वो मेरी इस कार को खरीदे, और उसी समय मेरे मन में भी इच्छा जा-, जागी कि मैं अपनी इस कार को अपने उस फ्रेंड को दे दूँ। यानी कि हम दोनों क्या करते हैं, एक लेटर लिखते हैं एक दूसरे को, और उस लेटर में ये लिखते हैं, जैसे कि मैं लिखता हूँ I want to sell my car to you at 10 lakh rupees. वहीं वो जो मेरा मित्र है, मेरा फ्रेंड है, वो लेटर लिखता है that I want to buy your car for 10 lakh rupees. तो यहाँ पर हुआ क्या कि हम दोनों ने ही सेम टर्म्स ऑफ बार्गेन जो है वो यहाँ पर लिखे और फिर उनको जो है हमने एक दूसरे को भेजा। तो क्रॉस ऑफर क्या होता है? When two offers having the same terms of bargain cross each other through post, it is known as cross offer. यानी यहाँ पर दो ऑफर एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं और दोनों ही ऑफर में सेम टर्म्स ऑफ बार्गेन दिए हुए हैं, तो फिर इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम कहेंगे क्रॉस ऑफर। ठीक है, नेक्स्ट, आपने बहुत ज्यादा शार्क टैंक में भी देखा होगा इस चीज को, it is counter offer. What do you mean by counter offer? Suppose करिए एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को कह रहा है कि मैं आपका घर वन सी आर एक करोड़ रुपए में खरीदना चाहता हूँ, और दूसरा व्यक्ति पहले सोचता है, समझता है, फिर वो कहता है कि नहीं, 1 करोड़ रुपए तो बहुत ज्यादा प्राइस है, लेट्स डू वन थिंग कि आप मेरा घर जो है वन, अ, बहुत कम प्राइस है, आई एम सो सॉरी, आप जो है मेरा घर क्या करिए, आप मेरा घर 1.15 सी आर में खरीदिए। तो अब इस स्थिति में क्या हुआ, इस स्थिति में एक ऑफर जो दिया गया था उसके ऊपर एक दूसरा ऑफर दिया गया, यानी an offer over another offer, an offer over another offer, यानी जो ऑफर दिया हुआ है उसके ऊपर जब आप एक और ऑफर देते हो, so that is what is basically known as counter offer. ठीक है, चलिए अब आते हैं इसके आगे, या एक सवाल आपके मन में जरूर आएगा कि क्या सर अगर क्रॉस ऑफर में थे हम तो दो ही, दोनों ही पार्टीज ने एक दूसरे को अगर सेम टर्म्स ऑफ बार्गेन के तहत क्रॉस ऑफर दिया है तो क्या ऐसी स्थिति में यह माना जाएगा कि contract ऑटोमेटिकली फॉर्म हो जाएगा क्योंकि both the parties are asking for the same thing? The answer is no.
In such, in such a situation कभी भी ऑटोमेटिकली जो आपका contract है वो नहीं बनेगा, ये आपको पता होना चाहिए। क्रॉस Offer की वजह से दोनों ही Offer निगेट हो जाते हैं एंड वहाँ पर आप किसी भी तरह से उसको Acceptance कंसिडर नहीं करोगे। ठीक है, चलिए next moving to standing offer. Standing offer, what do you mean by standing offer? Standing offer का मतलब होता है an offer which is open for acceptance only for a specific period of time. एक ऐसा Offer जिसको अगर आप एक्सेप्ट करना चाहते हो तो it is kept for acceptance only for a specific period of time. आप उसको एक्सेप्ट कर सकते हो लेट सपोज एक साल के दरमियान, लेट सपोज सिक्स मंथ्स के दरमियान, लेट सपोज दो मंथ के दरमियान, यानी वहाँ पर जो टाइम फ्रेम है जिसके अंदर अंदर Acceptance किया जा सकता है उसको हम स्टैंडिंग Offer के नाम से जानते हैं। ठीक है, आई होप ये सारी चीजें क्लियर है। एक बारी इसको अच्छे से देख लीजिए। Different kinds of offer that we have told over here. Done है? चलिए लेट्स मूव अहेड। अब हम आते हैं आगे। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो आपको पता होनी चाहिए about an offer, that is offer must be communicated to the person it is made. Offer जो है जिस व्यक्ति के लिए बनाया गया है उस व्यक्ति को कम से कम कम्युनिकेट तो करें कि उस व्यक्ति को पता चले कि एक Offer जो है वो मेरे लिए है। इसके लिए एक बहुत प्यारा सा केस है जिसका नाम है लालमन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्ता। लालमन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्ता। इस केस में क्या होता है, बेसिकली गौरी दत्ता एक लेडी होती हैं और लालमन शुक्ला जो है वो उनके सर्वेंट होते हैं। एंड तभी गौरी दत्ता जी के घर का एक छोटा सा बच्चा खो जाता है। पूरा का पूरा शहर उनको ढूंढ रहा है बट वो नहीं मिलता है। तो गौरी दत्ता क्या करती है, लालमन शुक्ला जी को कहती है आप भी जाइए ढूंढिए। लालमन शुक्ला जी भी ढूंढ रहे होते हैं। तभी फिर उनको कहीं से पता चलता है कि शायद ये बच्चा जो है वो किसी दूसरे शहर हरिद्वार जो है वो जा चुका है। तो फिर उस स्थिति में गौरी दत्ता लालमन शुक्ला को कहती हैं कि मैं आपकी टिकट करा रही हूँ, आप जाइए और हरिद्वार से उनको लेकर यहाँ पर आइए। तो ये जाते हैं उनको लेने के लिए एंड दो तीन दिन हो जाते हैं, तब भी अगर बच्चा नहीं आता है तो सब बहुत घबरा रहे होते हैं। तो फिर गौरी दत्ता जो है वो एक Offer निकालती हैं Offer ये निकालती हैं कि जो भी व्यक्ति मेरे बच्चे को, हमारे घर के इस बच्चे को लाकर देगा, उस व्यक्ति को जो है हम यहाँ पर बहुत ज्यादा अच्छा प्राइस देंगे। एक प्राइस जो है वो कोट किया गया था उस समय के हिसाब से बहुत ज्यादा। तो फिर क्या होता है, सभी लोग ढूँढने में लग जाते हैं। हाउएवर किसी को भी सफलता प्राप्त नहीं होती है, लेकिन फॉर्चुनेटली लालमन शुक्ला जो हैं वो उसी समय उस बच्चे को लेकर आ जाते हैं जिसको वो लेने के लिए हरिद्वार तक गए थे। वो आते हैं, खुशी खुशी सभी लोग बच्चे से मिलते हैं एंड फिर लालमन शुक्ला अपने घर चले जाते हैं। लालमन शुक्ला जब अपने घर जाते हैं तो वहां पर उनकी वाइफ और उनके नेबर्स उनको ये बताते हैं कि यार तुम्हारे को साथ तो गलत हुआ है, धोखा हुआ है आपके साथ। बोले क्यों? बोले क्योंकि आपकी मालकिन ने तो एक Offer निकाला हुआ था और वो Offer ये था कि जो भी व्यक्ति लाकर देगा उसको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, बट यहां पर तो आपको कोई भी पैसे नहीं दिए गए जितना उन्होंने कोट किया था। तो ऐसी स्थिति में आपके साथ यहां पर क्या हुआ है, गलत हुआ है, राइट। अब होता क्या है, अब ये जो है जाते हैं मैडम के पास, कहते हैं मैडम आ, आपने मेरे साथ गलत किया, जब आपने एक Offer रखा था तो वो Offer जो है वो मुझे क्यों नहीं मिल रहा है। तो फिर इस स्थिति में गौरी दत्ता जी जो है वो गुस्सा हो जाती हैं, क्रोधित हो जाती हैं कि कुछ भी बात कर रहे हो, ये तो तुम्हारी ड्यूटी थी। और फिर जाकर वो उनको उनकी नौकरी से निकाल देती है। जैसे ही उनको उनकी नौकरी से निकाला जाता है, ये बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और फ्रस्ट्रेट होने के बाद ये चले जाते हैं कोर्ट। कोर्ट जाने के बाद कोर्ट में एक जज साहब से गुहार लगाते हैं कि सर मैं उस बच्ची को लेकर आया, जब मैडम ने ऑलरेडी यहां पर Offer दे रखा था, मैंने अपने कंडक्ट के थ्रू उस बच्ची को लाकर यहां पर उस Offer को एक्सेप्ट किया है एंड इसीलिए मुझे यहां पर वो कॉम्पनसेशन मिलना चाहिए, वो प्राइस मनी मिलना चाहिए जो इन्होंने यहां पर मेरे लिए डिसाइड किया था। हाउएवर जज साहब यहां पर पूछते हैं, क्या जब आप अपने घर से निकल रहे थे उस समय आपको Offer के बारे में पता था? उन्होंने कहा नहीं। क्या जब आप वहां हरिद्वार पहुंच गए क्या तब भी आपको इस Offer के बारे में पता था? उन्होंने कहा नहीं। क्या जब आप बच्चे को लेकर घर आ गए तब भी आपको इस Offer के बारे में पता था? उन्होंने कहा नहीं। तो जब आपको Offer के बारे में पता ही नहीं है तो आप उस चीज का Acceptance दे कैसे सकते हो? आप किसी चीज के लिए Acceptance देना चाहते हो, आप ये कह रहे हो मेरे कॉन्डक्ट को Acceptance माना जाए, हम मान लेंगे, बट Acceptance तब माना जाएगा ना जब अगर आपने Offer के बारे में नॉलेज तो हो। हम किसी चीज के लिए अपनी अनुमति, अपनी हामी तभी तो देंगे जब हमको उसके बारे में पता है। Since offer was never communicated to you, how can you claim your conduct to be equivalent to acceptance over here? And since you cannot do it, that is the reason we cannot say, we cannot say कि आपने यहां पर एक वैलिड Acceptance दिया है। एंड चूंकि वैलिड Acceptance नहीं है, there never existed a contract, and since there was never a contract, you are not entitled to any kind of prize money. ठीक है, so this is what is known as the case of Lalman Shukla versus Gauri Datta. चलिए let's move ahead. अब यहां पर हम बात करते हैं Offer की हमने बात कर ली, now we are talking about acceptance. Acceptance, acceptance क्या होता है? Acceptance is basically जिस व्यक्ति को हमने Offer दिया था, let suppose I said I want to buy a car for 10 lakh rupees and सामने वाले व्यक्ति ने उस चीज में अपनी हामी दे दी, सामने वाले व्यक्ति ने उस चीज में अपनी अनुमति दे दी, सामने वाले व्यक्ति ने यहां पर उस चीज में अपनी जो है असेंट दे दी। जैसे ही सामने वाला व्यक्ति उस चीज को मान जाएगा, अपनी हामी देगा, अपनी असेंट देगा, उसको ही हम यहां पर कहेंगे एक्सेप्टेंस। क्या कहेंगे? Acceptance. अब ध्यान से देखिए, when we talk about acceptance, हम यहां पर बात कर रहे हैं सेक्शन नंबर 2B की, because this is the second step towards formation of a contract. क्या है ये? Second step towards formation of a contract. क्या कहता है ये परिभाषा एक्सेप्टेंस की? When the person to whom the offer is made gives his assent thereto is said to have accepted the offer. ध्यान से देखिए, मैं यहां पर हाईलाइट कर देता हूं आपके लिए। When the person to whom the offer is made, जब वह व्यक्ति जिसको Offer दिया गया था, यह चीज हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि ऐसा नहीं होगा कि अगर मैंने सुरेश को Offer दिया है कि मैं आपकी कार खरीदना चाहता हूं तो रमेश उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि अगर मैंने शालिनी को कहा है कि मैं आपका घर खरीदना चाहता हूं तो नालिनी यहां पर उस चीज को एक्सेप्ट कर ले। ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। Why? Because only the person to whom the offer is given can accept the offer. केवल और केवल उनके ही द्वारा यहां पर Offer को एक्सेप्ट किया जा सकता है। This is what is given over here in section number 2B, that when the person to whom the offer is made signifies his assent thereto, the proposal is said to be accepted. The proposal is said to be accepted. And whenever a proposal is accepted, it becomes what? It becomes the, it becomes the promise. ठीक है, जल्दी से देख लेते हैं इसको भी। यहां पर हम ये कह रहे हैं, जैसा कि आप देख सकते हो, एक Offer जो है ये दिया गया था। अब इस Offer को जैसे ही एक्सेप्टेंस मिल जाता है, इस Offer को जैसे ही एक्सेप्टेंस मिल जाता है, ये क्या बनाता है? ये बनाता है एक प्रॉमिस।
ये बनाता है एक प्रॉमिस, यानी दोनों ही पार्टीज ने एक दूसरे से कुछ वादा किया है और ये वादा हम निभाएँगे, हम ये वादा निभाएँगे। लेकिन वादा अगर आप निभाने से पीछे हट गए तो फिर there has to be a mechanism जो इसको एनफोर्स करवाए। इसीलिए हम इन प्रोमिसेस को आगे अग्रीमेंट बनाते हैं और अग्रीमेंट को आगे ले जाकर हम एक contract बनाते हैं। ठीक है जी, तो आप यहां पर देख सकते हैं offer plus acceptance is equal to promise. But I have a question, I have a question. Let suppose मैंने एक व्यक्ति को बोला कि मैं आपका घर एक करोड़ रुपए में खरीदना चाहता हूं, I want to buy your house for one C R. तो क्या सामने वाला व्यक्ति बोलता है okay I am ready to sell my house for 1.05 CR? क्या सामने वाला व्यक्ति अपनी एक्सेप्टेंस ऐसे दे सकता है? The answer would be no, ऐसा नहीं किया जा सकता। Why? Because the acceptance has to be absolute, the acceptance has to be unqualified. किसी भी प्रकार का क्वालिफिकेशन यहां पर एक्सेप्टेंस के साथ किसी भी प्रकार की कंडीशन ऐड नहीं की जानी चाहिए। It has to be absolute. Clear है? चलिए अब हम बढ़ेंगे आगे and now we are going to study about something which is known as consideration. Consideration, ठीक है। What do you mean by consideration guys and girls? Sir and ma'am, जब भी हम पढ़ते हैं Consideration के बारे में तो हमको आज के जमाने के रिश्ते नजर आ जाते हैं। क्या होते हैं? हम हमेशा ये पूछते हैं मैंने तुम्हारे लिए ये किया, तुमने मेरे लिए क्या किया। हम हमेशा सामने वाले व्यक्ति को ये एहसास दिलाना चाहते हैं कि जो अनकंडीशनल चीजें पहले हुआ करती थी, जो अनकंडीशनल लव हमारे माता-पिता ने हमें सिखाया, वो आज के समय में थोड़ा सा मिसिंग है। वैसे ही आपका Consideration है। Consideration ये कहता है कि there has to be always something in return of something. जब हम Consideration की बात करते हैं तो आपको एक यहां पर मैक्सिम पता होना चाहिए, that is what is known as quid pro quo. Quid pro quo. What do you mean by quid pro quo? Quid pro quo का मतलब होता है something in return of something.
Something in return of something is what is known as quid pro quo. ठीक है, सपोज करिए, सपोज करिए there is Mister A and there is Mister B. Mister A जो है मिस्टर बी को कहते हैं मैं आपको दे रहा हूं टेन लाख रुपीस, टेन लाख रुपीस, उसके बदले में आप मुझे क्या देंगे? कार। तो यहां पे क्या हो रहा है? Something in return of something या फिर something in return of something. तो जब भी कभी एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की इच्छा पर वो चीज करता है जो वो चाहता है किसी चीज के बदले में, तो उसको हम Consideration कहते हैं। हाउएवर, इसकी डेफिनेशन मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा that when at the desire of the promiser, the promisee or any other person has rest, has abstained from doing something or abstains from doing something or does something or promises to do something or abstain from doing something, he is said to have, uh, this is known as Consideration. But हम इसके बारे में समझेंगे, अभी आ जाते हैं यहाँ पर। सपोज करिए if we talk about Consideration, हमने ये समझ लिया कि sir something in return of something. For example, एक और एग्जांपल समझाता हूं। सपोज करो कि रात को दो बजे आपको भूख लगती है, ठीक है, आपको जैसे ही भूख लगती है आप अपनी बहन से कहते हैं कि एक काम करते हैं, मैगी बना दे यार। आपकी बहन बोलेगी ठीक है ठीक है मैं बना दूंगी, लेकिन एक शर्त है। वो शर्त ये है कि मैं मैगी बनाऊंगी, तुमको जो है वेजिटेबल्स काटने पड़ेंगे। तो यहां पर क्या हो रहा है कि आपकी बहन आपके साथ ट्रेड ऑफ कर रही है और कह रही है कि आप किसी चीज के बदले में किसी चीज को करें, यानी something in return of something आपको यहां पर करना पड़ेगा, तो आप उस चीज के लिए अग्री कर जाते हो, ठीक है। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखें तो यही Consideration होता है। जैसे कि ए अगर टेन लाख रुपीस दे रहे हैं तो उनको उसके बदले में क्या मिल रहा है? उनको उसके बदले में कार मिल रही है। कहने का तात्पर्य, ये जो कार है, ये जो कार है, this is the Consideration for Mister A, right, because this is what he is getting in return. वहीं अगर बी की बात करें तो वो क्या दे रहे हैं? कार दे रहे हैं। What is he getting in return? He is getting ten lakh rupees in return. यानी for Mister B the Consideration is these ten lakh rupees. तो जब भी कभी हम इस प्रकार के ट्रांजैक्शंस देखते हैं तो इनको हम क्या कहते हैं? Consideration. चलिए अब जल्दी से मैं आपको इसकी डेफिनेशन दिखा देता हूं। डेफिनेशन जो है Consideration की, ये आपको दी गई है section number two B, uh, two D में।
Section number two D of the Indian contract act में। अब ये सेक्शन नंबर टू डी क्या बोलता है, धीरे धीरे करके पढ़ेंगे क्योंकि इट इज इंपॉर्टेंट। चलो सबसे पहले when at the desire of the promiser, सबसे पहली चीज जो रिक्वायर्ड है दैट इज कि डिजायर ऑफ द प्रॉमिसर होनी चाहिए, यानी जो Consideration है वो सामने वाले व्यक्ति की इच्छा के अनुसार होना चाहिए। सपोज करिए, सपोज करिए मैं एक व्यक्ति हूं, ठीक है, और मैंने क्या किया, मैंने जो है अपने, अ, एक घर लेने के लिए वन सी आर रुपीज जो है वो देने की बात करी, बट जो सामने वाली पार्टी है वो चाहती है कि वो घर जो है केवल one point five C R में ही जाएगा, उससे नीचे नहीं जाएगा। तो क्या मैं अगर उनको वन सी आर देने के लिए तैयार हूं तो will it amount to a valid consideration? क्या इस Consideration को हम वैलिड कंसिडर करेंगे? क्या इसको मान्य कंसिडर किया जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। क्यों नहीं किया जाएगा मान्य कंसिडर? क्योंकि सर एंड मैम जो भी Consideration है that should come at the desire of the promiser, यानी जो सामने वाला व्यक्ति है उसकी इच्छा अनुसार होना चाहिए Consideration। मैं अपनी इच्छा से जो देना चाहूं वो एक वैलिड Consideration नहीं कंसिडर किया जाएगा। सिमिलरली लेट अस सपोज मैं जो है घर देने लेने के लिए तैयार हो जाता हूं, मैं कहता हूं ठीक है I will pay one point five lakh rupees, one point five C R, but ये वन पॉइंट फाइव सी आर जो है ये मैं नहीं दूंगा, घर मेरे नाम पे होगा, सब कुछ मेरे नाम पे होगा, लेकिन ये जो Consideration आ रहा है ये मेरे लेट सपोज बड़े भाई देंगे। तो क्या ऐसी स्थिति में जो सामने वाली पार्टी है उनको इससे कुछ दिक्कत होगी? नहीं, उनको तो पैसे चाहिए ना, वो मैं दूं, मेरे पापा दे, मेरे नाना दे, मेरे दादा दे, मेरा बड़ा भाई दे, मेरी माँ दे, उनको इससे कोई लेना देना नहीं। उनको एक चीज जरूरी है कि Consideration आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल सेम केस पे आते हैं जहां पर मैं जो है अपनी बहन से कहता हूं कि प्लीज मैगी बनवा दो, मैगी बना दो, तो मेरी बहन कहती नहीं मेरे को असाइनमेंट करना है, या तो तू मेरा असाइनमेंट कर दे। मैं कहता हूं ठीक है मैं अभी करवाता हूं आपका असाइनमेंट। मैं अपने किसी एक जूनियर को फोन करता हूं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं यार प्लीज ये असाइनमेंट कर दो, तुम्हारे ही क्लास का है, मेरी बहन है छोटी, वो चाहती है कि, अ, उसका असाइनमेंट हो जाए तो मैं उससे जो है मैगी बनवा लूंगा। वो बोलता है ठीक है भैया मैं करवा देता हूँ। अगर लेट सपोज ऐसा कुछ हुआ तो क्या मेरी बहन मना करेगी? नहीं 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 नहीं, मैं तो चाहती हूँ असाइनमेंट आप ही को बनाना है। ऐसा थोड़ी होगा, मैं कहीं से भी बनवाऊं, उसको भी यही चाहिए कि असाइनमेंट बना होना चाहिए, राइट। ये मैं क्यों बोल रहा हूं? बिकॉज द प्रोमिसी और any other person can also give the consideration on behalf of the promisee. It is not necessary कि जो Consideration है वो केवल और केवल इसी व्यक्ति के द्वारा दिया जाना चाहिए, बट रादर किसी और व्यक्ति के द्वारा भी दिया जा सकता है, ठीक है। So when at the desire of the promiser, the promisee और एनी अदर पर्सन।
वापस से आते हैं उसी इंसिडेंट पे जहां पर मैं बता रहा था मैगी वाली बात। आप लोगों ने इस चीज से कनेक्ट कर पाओगे, कई बारी हुआ होगा कि आपकी बहन बोलेगी नहीं मैं नहीं बना रही मैगी, तो आप क्या बोलोगे? याद करो वो दिन जब दो हफ्ते पहले तुमको बहुत जोर से भूख लगी थी, मैं गया था किचन में और मैंने तुम्हारे लिए किया था। कहने का तात्पर्य, आप उसको वहां पर क्या एहसास दिलवा रहे हो? आप उसको वहां पर Consideration का एहसास दिलवा रहे हो। किस चीज का एहसास दिलवा रहे हो? आप उसको Consideration का एहसास दिलवा रहे हो। आप उसको बता रहे हो कि किस तरीके से आपने पास्ट में एक चीज करी हुई है ऑलरेडी। दूसरा सिनेरियो जहां हम दोनों मिलके बनाते हैं, आप मैगी बनाइए मैं वेजिटेबल्स काटता हूं, यानी एक साथ चीजें हो रही हैं। वेयर एज ऐसा भी हो सकता है कि आपकी बहन बोले ठीक है आज मैं बना दे रही हूं, लेकिन फिर आगे जाकर तुमको मेरे लिए एक दिन जिस दिन मुझे भूख लगेगी तुमको मैगी बनानी पड़ेगी। तो आप बोलोगे ठीक है मैं जब आप बोलोगे उस समय मैगी बना दूंगा। यानी तीनों ही सिनेरियोज हो सकते हैं। ऐसा हो सकता है कि जो चीज इन रिटर्न करनी है वो आपने पहले ही कर रखी हो, या आप अभी प्रेजेंट में करने वाले हो, या फिर आप आगे फ्यूचर में इस चीज को कर सकते हो, है ना। इसीलिए हम कहते हैं जो Consideration होता है that can be a past act, that can be a present act, as well as that can be a future act, that can be a future act. ठीक है, पढ़ देते हैं। When at the desire of the promiser, the promisee or any other person has done or abstained from doing something or does or abstains from doing something, या फिर promises to do or abstains from doing something, such an act or abstinence or promise is called consideration. समझ में आ गया? Very good. अब आ जाते हैं जी आगे। यहां पर अब आप आएंगे तो आपको दिखेगा section number 2E। Section number 2E is basically the definition of agreement. The definition of agreement क्या कहती है? Every promise और every set of promises, हर वो प्रॉमिस या every set of promises which is basically forming consideration to for each other is an agreement. Every promise or every set of promises forming consideration for each other is an agreement. ये क्या बात हुई सर? जल्दी से दिखा देते हैं। एक Offer दिया गया था, एक Offer दिया गया था, ये Offer के साथ जैसे ही Acceptance जुड़ता है तो ये क्या बनाता है? ये बनाता है प्रॉमिस। किसी भी प्रॉमिस के साथ जैसे ही Consideration ऐड किया जाता है ये बनाता है एक अग्रीमेंट। तो सर Contract क्या होता है? क्या सारे अग्रीमेंट्स Contracts होते हैं? The answer would be no. केवल और केवल, केवल और केवल वही अग्रीमेंट्स Contracts हो सकते हैं, केवल और केवल वही अग्रीमेंट्स Contracts हो सकते हैं जो अग्रीमेंट्स लॉफुली एनफोर्स करवाए जा सकते हैं। फिर से सुनिए, all those agreements which are enforceable by the law can be termed as a contract. Therefore, हम थर्ड इक्वेशन यहां पर ये कह सकते हैं, हम थर्ड इक्वेशन यहां पर ये कह सकते हैं that agreement enforceable, sorry, agreement plus lawful enforcement gives us something which is known as contract. और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये indian contract act का सेक्शन नंबर 2H कह रहा है। यहीं से हमने शुरुआत की थी, अब हम यहां पर वापस आ गए हैं। According to section number 2H, the Indian contract of the Indian Contract Act, an agreement enforceable by law is a contract. ठीक है, I hope अब आप लोगों को ये चीजें समझ में आ गई होंगी। सो, अगर हम Contract के एलिमेंट्स को देखने जाएं तो सबसे पहले there has to be an agreement, and ये जो अग्रीमेंट है it must be enforceable by law. इसी के साथ एक और चीज आपको बताते हैं। सपोज करिए जी, सपोज करिए ये पूरा का पूरा ब्लू रीजन जो है ये है आपका एक अग्रीमेंट, ठीक है, एंड इसमें से अगर आप देखो तो ये जो रेड रीजन है this is what is your contract. ये जो आपका रेड रीजन है this is your contract, and इसके अलावा जो पूरा का पूरा ब्लू रीजन है that is your agreement. अब अगर आप ध्यान से देखो, मैं आपसे क्वेश्चन करता हूं, एक सेकेंड रुक जाइएगा, बस इसको लिख देता हूं। This is basically contract and this is an agreement. Blue is agreement and, and red is your contract. अब मैं आपसे क्वेश्चन करता हूं, आपको सिर्फ सामने देख के इमेजिन करना है। Is, is all of red a part of all of blue? क्या पूरा का पूरा red is a part of पूरा का पूरा ब्लू? आप कहोगे बिल्कुल सर, सही है ये तो। फिर से क्वेश्चन पूछता हूं, is all of blue a part of all of red? आप कहेंगे नहीं सर, ऑल ऑफ ब्लू कैसे पार्ट ऑफ रेड हो सकता है? कितना सारा ब्लू रीजन तो है वो बाहर की तरफ हमको दिख रहा है, है ना? ये देखिए कितना सारा ब्लू रीजन जो है ये तो रेड के बाहर है। बस इसी चीज को अब आपको जो है शब्दों में लिखना है contract और अग्रीमेंट को कंसिडर करते हुए। क्या लिखेंगे हम? हम यहां पर लिखेंगे that all contracts are agreements but all agreements are not contracts. सारे के सारे contract अग्रीमेंट होते हैं बट सारे के सारे अग्रीमेंट्स कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं होते। क्यों? क्योंकि केवल वही अग्रीमेंट्स कॉन्ट्रैक्ट्स बन पाते हैं जो आपके लॉफुली एनफोर्स करवाए जा सकते हैं। केवल और केवल वही अग्रीमेंट्स कॉन्ट्रैक्ट्स बन सकते हैं जो लॉफुली एनफोर्स करवाए जा सकते हैं। तो इसी के साथ गाइस एंड गर्ल्स हमने ये समझ लिया है कि what exactly is a contract. यहां तक हम आ चुके हैं। अब बात करते हैं कि एक वैलिड contract के एसेंशियल्स क्या होते हैं। What are the most essentials of a valid contract? Valid contract के एसेंशियल्स अगर आपको देखने हैं तो आपको जाना पड़ेगा section number 10 of the Indian contract act में। सेक्शन 10 बेसिकली हमको बताता है कि अगर आपको बात करनी है कि क्या-क्या चीजें एक contract में होनी ही चाहिए तभी हम उसको वैलिड contract कहेंगे, तो उसमें सबसे पहले आता है कि there has to be an offer, there has to be an acceptance. ये Offer और Acceptance किसके द्वारा होना चाहिए? ये Offer और Acceptance कॉम्पिटेंट पार्टीज के द्वारा होना चाहिए। कॉम्पिटेंट पार्टीज यानी वो पार्टीज जो कि यहां पर contract बनाने के लिए अधिकृत हैं, जिनमें क्षमता है contract बनाने की, उनको जो है हम कॉम्पिटेंट पार्टीज कहते हैं।
इनकॉम्पिटेंट पार्टीज की फ्री कॉन्सेंट होनी चाहिए। क्या होती है free consent, we will talk about. एक लॉफुल ऑब्जेक्ट होना चाहिए इस contract का, और जो Consideration है इस contract का वो भी यहां पर लॉफुल ही होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि the thing that you are getting in return is something जो कि अनलॉफुल है, कि आपकी वाइफ का मर्डर कर दिया जाएगा, आपको ड्रग्स जो हैं वो दिए जाएंगे, इस प्रकार की चीजें Consideration फॉर्म नहीं कर सकती। ठीक है, खैर पहले समझते हैं competency of parties. Competency of parties की बात की जाए तो ये सेक्शन नंबर 11 में दी गई है, जो कि बताती है कि कोई भी पार्टी तब कंसिडर की जाएगी competent enough of get, uh, getting into a contract जब वन वो 18 प्लस इयर्स की है, यानी कि मेजॉरिटी हासिल की हुई होनी चाहिए। सेकंड, वो साउंड माइंड की है। What do we mean by sound mind? Sound mind का मतलब यहां पर होता है जहां पर that particular party, that particular party और that particular person is competent enough of understanding what he is getting into, and at the same time he is very much aware of the, he is very much aware of the consequences of the acts that he is doing. यानी आपको पता है कि आपके एक्शंस का यहां पर क्या, अ, जो है आपको कॉन्सिक्वेंस देखने को मिलेगा। इसी चीज को हम कॉम्पिटेंसी ऑफ पार्टीज कहते हैं। However there is also one more point जो कि ये बताता है कि जो पार्टी है उसको कानून के द्वारा डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाना चाहिए from entering into a contract. यानी ऐसा नहीं होना चाहिए कि कानून कहे कि इस व्यक्ति के साथ कोई contract नहीं करेगा, ये व्यक्ति contract नहीं कर सकता क्योंकि इसने पहले बहुत Contracts ब्रीच किए हैं या इन पे केस चल रहा है वगैरह वगैरह। तो ये भी चीज यहां पर नहीं होनी चाहिए। सो ये तीन चीजों को जब आप देखोगे तो इसको हम कहेंगे कॉम्पिटेंसी ऑफ पार्टीज। अब बात करते हैं Consideration, अ, कॉन्सेंट। सर हमने जब कॉन्सेंट की बात करी तो सबसे पहले सवाल ये उठता है कि आखिर कॉन्सेंट होता क्या है। जब हमारे मन में ये सवाल आए कि कॉन्सेंट होता क्या है तो करना कुछ नहीं है, आपको जाना है सेक्शन नंबर 13 में। सेक्शन 13 जो कि हमको बताता है एक phrase, consensus ad idem. What do we mean by consensus ad idem? Consensus ad idem, sir consensus ad idem का मतलब होता है टू और मोर पीपल या persons are said to consent when they agree upon the same thing.
in the same sense. दो या दो से अधिक लोगों को यह कंसिडर किया जाएगा कि इन्होंने यहां पर जो है अपनी कॉन्सेंट दी है अगर ये दोनों ही किसी एक चीज पे एक ही तरह से अग्री करते हैं, they are agreeing over the same thing in the same sense, तो फिर उसको हम कंसिडर करेंगे एज कॉन्सेंट। ये कहां दिया गया है? This has been given in section number 13. Two or more persons are said to consent when they agree upon the same thing in the same sense. ठीक है। हाउएवर, कॉन्सेंट के अलावा भी एक चीज इंपॉर्टेंट होती है जिसको हम बोलते हैं फ्री कॉन्सेंट। क्या कहते हैं? Free consent. But what do we mean by free consent? Does it have anything to do with the monetary terms? नहीं, इसका पैसों से कोई लेना देना नहीं है। जब हम फ्री कॉन्सेंट कहते हैं यानी when I am agreeing upon something, तो वहां पर मुझे किसी प्रकार का अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए, मुझे किसी प्रकार का दबाव नहीं होना चाहिए, मेरे साथ किसी प्रकार का फ्रॉड नहीं किया जाना चाहिए, मैं जो है किसी प्रकार से मिसरिप्रेजेंट नहीं हुआ होना चाहिए। तो ये सारी चीजें जो है वो मिलकर बनाती हैं तो वो एसेंशियल एलिमेंट्स जो कि मेरी फ्री कॉन्सेंट में होने चाहिए। ठीक है, चलो जल्दी से समझते हैं फ्री कॉन्सेंट क्या होती है। तो सर ये दिया गया है सेक्शन नंबर 14 में। सेक्शन 14 ये कहता है कि आप ये निमोनिक याद कर लो पहले, can you find Miss Madhuri, क्या आप मिस माधुरी को ढूंढ सकते हैं? अगर आपने ये can you find Miss Madhuri mnemonic को याद कर लिया तो आप यहां से याद कर सकते हो C O E R C I O N coercion, U से आप याद कर सकते हो अनड्यू इन्फ्लुएंस, एफ से आप याद कर सकते हो फ्रॉड, मिस से आप याद कर सकते हो मिस रिप्रेजेंटेशन, और एम से याद कर सकते हो आप मिस्टेक। जी, ये जो चीजें दी गई हैं ये है आपके बेसिकली वो चीजें जो आपकी कॉन्सेंट में नहीं होने चाहिए। एंड अगर ये चीजें आपकी कॉन्सेंट में दी गई हैं तो फिर हम ये कंसिडर करेंगे कि आपकी कॉन्सेंट जो है वो फ्री कॉन्सेंट नहीं है। देयरफॉर सेक्शन नंबर 14 हमें ये बताता है a consent is said to be free consent when it is free from any of the following. क्या sir? Fraud, misrepresentation, mistake, undue influence, coercion. But इनका मतलब क्या होता है जल्दी से समझ लेते हैं। So when we are talking about coercion, कोअर्जन तो इसका मतलब होता है थ्रेटन करना, डराना, धमकाना। किस चीज के लिए? कि अगर आपने इस contract के लिए अपनी हामी नहीं दी, अगर आपने इस contract के लिए अपनी अनुमति नहीं दी, अपनी कॉन्सेंट नहीं दी, तो फिर हम आपके घर परिवार वालों को घर से उनका निकलना मुश्किल कर देंगे। हम देखते हैं कि आप कैसे घर से निकल पाते हो, हम देखते हैं कि आपके घर की बेटी जो है, बहुएं जो हैं, या आपके घर की जो वाइफ है आपकी, वो कैसे निकल पाती हैं। तो इन सभी चीजों के चलते हम जो हैं क्या कर रहे हैं, सामने वाले व्यक्ति को डरा रहे हैं कि अगर आपने ये घर मेरे नाम नहीं किया तो याद रखना तुम्हारे बच्चे को अगवा कर लिया जाएगा। तो ये सब क्या है, हम बेसिकली सामने वाले व्यक्ति को डरा रहे हैं, धमका रहे हैं और कह रहे हैं कि यहां पर हमारे द्वारा एक पर्टिकुलर एक्ट किया जाने वाला है और वो एक्ट प्रोहिबिटेड है by the criminal law of the country. As of now it is IPC, but आगे जाकर ये चेंज हो सकता है। तो जो criminal law of the country है, उस पर्टिकुलर क्रिमिनल लॉ के अगेंस्ट आप उस पर्टिकुलर क्रिमिनल लॉ में जो ऑफेंसेस मेंशन्ड है, अगर आप उनको यहां पर करना चाह रहे हो तो फिर इसको हम क्या कहेंगे, कोअर्शन। ठीक है। Next, undue influence. What do you mean by undue influence? Suppose there is a person who is in a position to dominate the will of another person. एक व्यक्ति है जो कि किसी दूसरे व्यक्ति की विल को, इच्छा को डोमिनेट करने की क्षमता रखते हैं, तो उस स्थिति में वो उसके विल को डोमिनेट अपने फेवर में कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं ऑपरेशन टेबल पर लेटा हुआ हूं और किसी भी वक्त मेरी मौत हो सकती है और मेरे को बचाने वाला व्यक्ति जो है वो केवल और केवल एक डॉक्टर है जो सामने खड़ा है, वही मुझे बचा सकता है। उस स्थिति में अगर ये डॉक्टर मुझे कहता है कि मैं आपका ऑपरेशन तभी करूंगा जब आप अपने घर जिसकी वैल्यू एक करोड़ रुपए है वो आप मुझे बीस लाख में मेरे नाम कर दो, तो आप बोलते हो हाँ ठीक है मैं कर दूंगा। तो इस स्थिति में क्या हुआ, यहां पर भी उस डॉक्टर ने जो कि आपके विल को डोमिनेट करने की शक्ति रखता है, आपकी इस विल को डोमिनेट किया है और वो contract अपने नाम किया है। ठीक है, तो इसको हम क्या कहेंगे कि अनड्यू इन्फ्लुएंस आपके साथ हुआ है। Next is fraud. फ्रॉड, आप सभी ने अक्षय कुमार जी की मूवी देखी होगी। उस अक्षय कुमार जी की मूवी में बेसिकली क्या होता है, वो एक गोट बकरी जो है उसको बेच रहे होते हैं एंड तभी एक सेठ आते हैं, बोलते हैं कि क्या खास है इस बकरी में? बोले साहब ये विलायती बकरी है, ये जो है अंग्रेजी में बात करती है। बोले अच्छा बुलवाओ। तो वो बकरी से बोलता है बेटा बताओ अप्रैल के बाद कौन सा महीना आता है? तो बकरी बोलती मैं। बोलते अरे वाह ये तो सचमुच अंग्रेजी में बात करती है, चलो अब इसको मेरे साथ भेज दो, मैं आपको पैसे देने के लिए तैयार हूं। जैसे ही वो फाइनली पैसे हैंड ओवर कर रहे होते हैं, उनको, उनको लगता है कि शायद मैं कहीं गलत तो नहीं कर रहा हूं। वो फिर से पूछते हैं सुनो मुझे अभी भी तुम पर शक है, तुम एक बार फिर से इससे बुलवा के दिखाओ। तो बोलता है वाह सेठ जी आप भी क्या बात कर रहे हैं, मैं फिर से बुलवा देता हूं। बेटा सेठ जी को बताओ सेठ जी को बताओ कि यहां पर जो ये स्टेटमेंट, सॉरी सेठ जी को बताओ कि जून के पहले क्या आता है। तो सेठ जी के वो बकरी जो है एकदम से फिर बोलती है मैं, तो सेठ जी खुश हो जाते हैं, वाह यहां पर ये बकरी तो सचमुच बहुत ही विलायती है, और फिर उसको लेकर वो वहां से चले जाते हैं। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर अक्षय कुमार ने सेठ जी के साथ फ्रॉड किया। फ्रॉड मतलब क्या होता है, जहां पर आप ऐसी कुछ चीज करने की बात कर रहे हो जो कि आपको पता है कि सत्य नहीं है, आपको बहुत अच्छे से पता है कि सच नहीं है, और आप केवल और केवल कर रहे हो with the intention to deceive the other party, तो उसको हम फ्रॉड कहते हैं। Next is misrepresentation. Misrepresentation basically कब होता है, जब एक व्यक्ति इज इन दी पोजीशन जहां पर वो किसी एक पर्टिकुलर फैक्ट को बिलीव करता है टू बी ट्रू, बट वो ट्रू होता नहीं है, लेकिन यहां पर वो इसी चीज को जो है सामने वाले की कॉन्सेंट पाने के लिए यूज कर लेता है। But the only difference between the two over here is, यानी फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन में, दैट फ्रॉड जो है वो इंटेंशनली किया जाता है और with the aim of deceiving किया जाता है, वेयर एज मिसरिप्रेजेंटेशन में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। लास्ट इज मिस्टेक, जो कि हो सकती है इधर अ मिस्टेक ऑफ लॉ और अ मिस्टेक ऑफ फैक्ट। ठीक है, अगर, अगर ये आपके, आ, जो है एलिमेंट्स, इनमें, इन एलिमेंट्स में से कोई भी एक एलिमेंट अगर आपकी कॉन्सेंट में पाया जाता है तो हम इसको कहेंगे कि ये कॉन्सेंट जो है वो डेफिनेटली फ्री कॉन्सेंट नहीं है, एंड देन जो आपका अग्रीमेंट है वो बन जाएगा वॉइडेबल, जो आपका contract है वो बन जाएगा voidable. What do you mean by voidable? Voidable का मतलब that it will only be valid at the option of the other party, यानी जिस पार्टी के साथ यहां पर डिसीव किया गया है, जिस पार्टी के साथ धोखा हुआ है, जिस पार्टी की कॉन्सेंट जबरदस्ती ली गई है, अगर वो चाहे तो इस contract को यहां पर फुलफिल करवा सकती है, अगर वो चाहे तो इस contract को फुलफिल नहीं करवाएगी। ठीक है, I hope this is clear. चलिए अब बढ़ते हैं जी आगे। We have done with this, we have done with fraud, misrepresentation, mistake. Ji now when we talk about types of contract, तो आपको बहुत अच्छे से पता है सबसे पहले जो दो मेन प्रकार हैं, that is either express contracts और implied contracts. Again these are the contracts जो कि अगर एक्सप्रेस है तो either they have been made in words, चाहे वो स्पोकन हो चाहे वो रिटन हो, अगर इंप्लाइड है तो it has been done through the conduct. Next is valid contract. Valid contract वो Contracts होते हैं which have all the essential elements of a valid contract as given in section number 10 of the Indian Contract Act and they can be enforced. Void agreements, these are those agreements which cannot be enforced by the court of law. Voidable contract, वो Contracts जो कि इनिशियली तो वैलिड है बट आगे जाके ये इनवैलिड हो सकते हैं at the option of the other party, जैसे कि अभी हम पढ़कर आए जहां पर फ्री कॉन्सेंट जो है वो ना हो।
चलिए, इनके अलावा कुछ अग्रीमेंट्स होते हैं जो इलीगल होते हैं, इमोरल होते हैं, या अग्रीमेंट अगेंस्ट पब्लिक पॉलिसी होते हैं, या अग्रीमेंट बाय वेजर होते हैं। ठीक है, तो ये अग्रीमेंट जो हैं ये सारे के सारे आपके किसी भी तरह से वॉइड वैलिड कंसिडर नहीं किए जाते हैं। चलिए, let's move ahead. Now we are talking about wagering agreement and contingent contracts. आपने कई बार ऐसा देखा होगा, अपने दोस्त से आपने शर्त लगाई होगी कल अगर विराट कोहली ने 100 रन बनाए तो मैं तुम्हें 50 रुपए दूंगा, और अगर नहीं बनाए तो तुम मुझे 50 रुपए देना। या फिर कल अगर बारिश होती है तो I will pay you 100 rupees and अगर नहीं होती है तो you will pay me 100 rupees. These kind of contracts are basically known as wagering agreements. These kind of agreements are basically known as wagering agreements. Wagering मतलब that something, uh, it depends upon happening and not happening of something. And यहां पे दोनों ही पार्टीज का कोई भी और कोई मकसद एक दूसरे से या उस contract से नहीं है, केवल और केवल इतना है कि उनका मॉनेटरी बेनिफिट होगा अगर कोई चीज होती है या नहीं होती। ऐसी अगर कोई भी अग्रीमेंट्स होते हैं तो दे आर इनवैलिड, यानी ऐसे अग्रीमेंट्स वैलिड कंसिडर नहीं किए जाएंगे। हाउएवर, इसी प्रकार का एक अग्रीमेंट होता है that is known as contingent contracts. Contingent contracts जो होते हैं ये भी बेसिकली डिपेंड करते हैं upon happening of an event, happening and not happening of an uncertain event. However, जो वे, जो आपके कंटिंजेंट Contracts होते हैं इसमें जो event happening and not happening का है that is basically acting as a collateral for the further duty. कहने का मतलब लेट सपोज हम ये कहते हैं कि कल अगर बारिश हुई तो मैं आपको 5 किलो राइस जो है लाकर दे दूंगा, अगर नहीं हुई तो मैं नहीं लाकर दे पाऊंगा। तो यहां पर केवल और केवल पैसे की बात नहीं हो रही है, और ऐसा नहीं है कि जो पार्टीज हैं उनका कोई लेना देना नहीं है other than the monetary benefit, but rather यहां पर जो है वो, अ, इंपॉर्टेंट चीज जो है वो क्या है कि यहां पर जो पार्टीज हैं उनका खुद का, अ, यहां पर इंटरेस्ट उस पर्टिकुलर इवेंट में देखने को मिलता है। ठीक है, तो this is contingent contracts and contingent contracts are definitely enforceable in the eyes of law. ठीक है, I hope I am clear till here. चलिए let's move ahead guys and girls. Now we are talking about communication of offer. This is something which is very important and revocation. Suppose करिए यहां पर है एक व्यक्ति जिसका नाम है ए, यहां पर एक व्यक्ति जिसका नाम है बी। इनको ए को हम कहेंगे ऑफरर जिसने ऑफर दिया है, बी को हम कहेंगे वो व्यक्ति जिसने Acceptance दिया है। जब भी कभी ऑफर दिया गया है ए के द्वारा बी को, तो हम कहेंगे कि communication of offer is complete As soon as it comes into the knowledge of the person to whom the offer is made. जैसे ही ये उस व्यक्ति के नॉलेज में आ जाता है जिस व्यक्ति को Offer दिया गया है, तो फिर इसको हम क्या कहेंगे? हम कहेंगे कि Offer का कम्युनिकेशन खत्म हो गया है। अब Acceptance जो है वो दो तरीके से या रादर दो स्टेप्स में पूरी होती है। स्टेप नंबर वन, जब आपने Acceptance को मोड ऑफ ट्रांसमिशन में डाल दिया, जब आपने Acceptance को मोड ऑफ ट्रांसमिशन में डाल दिया, एंड स्टेप नंबर टू, जब ये चीज फाइनली पहुँच गई टू द ऑफरर, जब ये चीज फाइनली पहुँच गई टू द ऑफरर। ठीक है, अब फर्स्ट स्टेज में, फर्स्ट स्टेज में जैसे ही चीज खत्म होती है, फर्स्ट स्टेज में जैसे ही चीज खत्म होती है, तो सर हम ये कहते हैं कि Acceptance is complete as against the offerer, यानी जिस व्यक्ति ने Acceptance डाली है वो व्यक्ति जैसे ही मोड ऑफ ट्रांसमिशन में उसको डाल देता है, उसके बाद ए यानी कि वो व्यक्ति जिसने Offer दिया है वो पीछे नहीं हट सकता, अब वह व्यक्ति पीछे नहीं हट सकता। सिमिलरली जैसे ही ये चीज पहुँच जाती है इस व्यक्ति के पास, अब बी वापस नहीं हट सकता, यानी the Acceptance is complete as against the acceptor. ठीक है, अब यहां पर जो अगली चीज इंपॉर्टेंट है that is revocation. Revocation का मतलब कि कब तक वापस लिया जा सकता है। अगर Offer की बात करें, Offer कब तक वापस लिया जा सकता है? जब तक इसके अगेंस्ट Acceptance कंप्लीट ना हो जाए। वो कब हो रही है? वो यहां पर हो रही है, यानी इससे पहले आपका जो Offer है उसको रिवोक किया जा सकता है। जब तक कि मोड ऑफ ट्रांसमिशन में Acceptance को नहीं डाल दिया जाए तब तक वापस लिया जा सकता है Offer को। Acceptance को कब तक वापस लिया जा सकता है? जब तक कि सेकेंड स्टेज पूरी ना हो जाए, यानी the person make, uh, the person और rather the offerer receives the Acceptance, तब तक जो है आप वापस ले सकते हो इसको, उसके बाद आप Acceptance को वापस नहीं ले सकते। ठीक है, चलिए, तो यहां पर आपका कम्युनिकेशन एंड रेवोकेशन जो है ये दोनों हो गया। अब आते हैं डिस्चार्ज ऑफ Contract. डिस्चार्ज मतलब जहां पर जो पार्टीज हैं उनकी ड्यूटीज खत्म कर दी जाए तो वो कैसे हो सकता है। देखो, एक तो होता है बाय परफॉर्मेंस, यानी जो ड्यूटीज दोनों ही पार्टीज ने एक दूसरे के लिए डिसाइड करी हैं उन ड्यूटीज को आप फुलफिल कर दो। दोनों ने जैसे ही फुलफिल की, लेट सपोज मैंने बोला था कि मैं टेन लाख रुपीस दूँगा, मैंने दिए, सामने वाली पार्टी ने बोला था मैं कार दूँगा, उसने दिया और हमारी ड्यूटीज फुलफिल हो गई, तो बाय परफॉर्मेंस हमारा Contract जो है वो यहां पर फुलफिल हो गया। इसके बाद आता है डिस्चार्ज बाय अग्रीमेंट और बाय कॉन्सेंट।
इसका मतलब क्या होता है? एट टाइम्स जो पार्टीज हैं वो डिसाइड करती हैं कि हम क्या करते हैं, हम नोवेशन कर लेते हैं। नोवेशन यानी पुराने contract को खत्म करके एक नया contract बनाते हैं। तो जब पुराने contract को खत्म करने की बात आती है तो उन्होंने क्या कर दिया, डिस्चार्ज कर दिया उस contract को, या रेसिजन कर दिया, या ऑल्टरेशन कर दिया, रेमिशन कर दिया, वेवर कर दिया, मर्जर कर दिया। तो इस तरीके से पुराने जो अग्रीमेंट्स हैं, पुराना जो contract है उसको यहां पर डिस्चार्ज किया जा सकता है। Next is discharge by impossibility of performance. कहने का मतलब कि अगर जो contract करने की बात की थी वो contract को अब पूरा किया ही नहीं जा सकता, चाहे कुछ भी हो जाए। क्यों? क्योंकि वो करना अब इंपॉसिबल हो गया, क्योंकि या तो सब्जेक्ट मैटर डिस्ट्रक्ट हो गया, या तो डेथ हो गई है, या इनकैपेसिटी हो गई है पार्टीज की, या फिर वॉर हो गया है, अमेंडमेंट हो गया है लॉ में जिसकी वजह से अब ये चीज नहीं की जा सकती जो पहले अलाउड थी। तो इस प्रकार की चीजें अगर आप देखेंगे तो ये बेसिकली इम्पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस को दिखाता है। Next, discharge by breach of contract and discharge by lapse of time. Lapse of time का मतलब कि जितने समय के अंदर हमने डिसाइड किया था कि हमको ये करना है वो नहीं होता है अगर, तो वो discharge by lapse of time हो जाएगा। Next is discharge by breach of contract. Breach of contract का मतलब जहां पर पार्टीज ने ब्रीच कर दिया है अपने वादे को और फुलफिल नहीं किया है, अब वो इस चीज को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, तो उस स्थिति में क्या होता है, डैमेज होगा, नुकसान होगा, और नुकसान होगा तो नुकसान की भरपाई करने के लिए कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा। इस कॉम्पनसेशन को हम जानते हैं with the name of damages. इस कॉम्पनसेशन को हम जानते हैं with the name of damages. अब ये डैमेजेस दो प्रकार के हो सकते हैं, एक लिक्विडेटेड और दूसरा unliquidated. What do you mean by liquidated damages? Liquidated damages का मतलब होता है समथिंग विच इज प्री डिसाइडेड, पहले से डिसाइड किया हुआ कि अगर हम में से किसी ने ब्रीच किया तो हम क्या करने वाले हैं। अनलिक्विडेटेड मतलब not pre decided. So court decide करेगा, कोर्ट डिसाइड करेगा कि यहां पर क्या करना, ठीक है। इसके अलावा ब्रीच ऑफ Contract के लिए स्पेसिफिक परफॉर्मेंस जो है वो यहां पर ऑर्डर किया जा सकता है बाय द कोर्ट, ठीक है। I hope आप लोगों को ये सभी चीजें जो है वो समझ में आई होंगी। I would request you guys कि इनको जो है एक बारी अच्छे से अब सब्जेक्ट मैटर को रीड कर लेना, क्योंकि अगर आप इतना कर लेते हो I am pretty much sure कि आपका पूरा का पूरा जो हमने यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीजें करनी थी वो आपको समझ में आ जाएंगी। जी, I have an information for those kids जो कि प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर डिफरेंट एग्जामिनेशंस, कि अगर आप चाहते हो 3 ईयर एलएलबी में अपना करियर बनाने के लिए, तो अभी आप अनअकैडमी की वेबसाइट पर जा सकते हो। अनअकैडमी की वेबसाइट पे आप जाओगे तो आप देखोगे कि if in case you are preparing for this year, अगर आप इस साल के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो अभी के लिए ये जीत टेस्ट सीरीज अनअकैडमी के द्वारा लाई गई है, जिसको आप बार फाइव कोड की मदद से मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ अभी इस वक्त पा सकते हैं। यहां आप देखिए MHCET और CUET के आपको 15 टेस्ट जो हैं वो देखने को मिलेंगे, जो कि आपको एग्जाम की तैयारी एग्जाम से पहले करवाएंगे। साथ ही साथ आपको बता देते हैं कि अभी इस वक्त जो है हैवी डिस्काउंट चलने की वजह से आपको अप टू 30% का डिस्काउंट मिलेगा सारे ही बैचेस में, और 1 मंथ का आपको फ्री एक्सटेंशन भी देखने को मिल रहा है। इसके लिए आपको करना क्या है, बार फाइव कोड का यूज करना है। जैसे ही आप ये यूज करेंगे you will get to see the maximum discount. With this I would like to take your leave. जाने से पहले आपको ये कहना चाहूंगा कि कमेंट करके जरूर अपना ओपिनियन दें that how this particular session has helped you, and at the same time एक ही सलाह रहेगी, please till the last moment keep hustling, keep grilling, keep studying. With this, I'm signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. Jai Hind, Jai Bharat.